Hi guys, this Aditya Prakash and welcome back to my YouTube channel. So guys, कैसे हैं आप लोग? I hope all are doing well. So guys, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले e kalyan scholarship 2024 के रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में। Yes guys, e kalyan scholarship 2024 का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू होने वाला है जल्दी। तो गाइस, इस वीडियो में आप लोग डिटेल में डिस्कशन करेंगे क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहने वाली है जिस दिन आप लोगों का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस शुरू होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहेगी और उस डॉक्यूमेंट का क्या क्या फॉर्मेट रहेगा, किस फॉर्मेट में आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स बनवाना है, सारा चीज़ आप लोगों को बताएंगे गाइस, जिससे आप लोग अभी से ही सारा डॉक्यूमेंट को रेडी करके रख सके, बाद में कोई हड़बड़ी ना हो। और गाइस लास्ट में आप लोगों को इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताएंगे जो चीज़ आप लोगों को रिमेंबर रखना है जब भी आप लोग एप्लीकेशन प्रोसेस कर रहे हैं तो, क्योंकि इस बहुत सारे स्टूडेंट को कुछ गलती हो जाते हैं कुछ प्रोसेस में, उस वजह से गाइस लास्ट में आप लोगों का ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है और आपका जो स्कॉलरशिप अमाउंट है वो आप लोगों का बैंक में क्रेडिट नहीं हो पाता है। तो गाइस बहुत सारी चीज़ को ध्यान में रखना है। अगर आप पहला बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो गाइस आपको जरूर से सब चीज़ को ध्यान में रखना है। तो गाइस पूरा वीडियो को आप लोग एंड तक देखिएगा, जिससे आप लोग कुछ भी गलती ना करें और अच्छे तरीके से आप लोग सारा प्रोसेस आप लोगों का हो जाए। अभी आप लोग ज़्यादा टाइम दे दीजिएगा इस वीडियो में, तो बाद में आप लोगों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। तो पूरा वीडियो आप लोग एंड तक देखिएगा। और हाँ गाइस, जो भी चैनल पर नए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। आगे बहुत अच्छा अच्छा वीडियो आने वाला है स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग, प्लस आगे आप लोग कॉलेज रिव्यूज़ के रिगार्डिंग, काउंसलिंग के रिगार्डिंग, वो तो बहुत ज़्यादा आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा। अब चलिए गाइस आगे आप लोग स्क्रीन पर मूव करते हैं और सबसे पहले आप लोग जो नोटिस निकला था E-Kalyan की तरफ से, वो आप लोगों को पढ़ के बता दूँ, उसमें क्या क्या डेट्स लिखा है वो सब भी आप लोगों को हम डिस्कशन कर देते हैं। उसके बाद फिर आगे आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। सो गाइस आपको स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये आप लोग नोटिफिकेशन जारी हुआ था E-Kalyan का पोर्टल पे, आप लोग जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, ठीक है। अब चलिए गाइस आगे आप लोग डेट बताते हैं। तो सर देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आप लोगों का ट्वेंटी से लेकर टेन जनवरी तक आप लोगों का टाइम दिया है कॉलेज रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। सबसे पहले कॉलेज रजिस्ट्रेशन करता है, फिर स्टूडेंट को रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। और कॉलेज रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ तो फिर आप लोग भी रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकेंगे, इसलिए पहले कॉलेज को रजिस्ट्रेशन करने का टाइम दिया जाता है। बहुत सारे दूसरे कॉलेज स्टेट के स्टूडेंट लोग से पूछते हैं कि भाई हम रजिस्ट्रेशन क्यों नहीं कर पा रहे, क्योंकि आपका कॉलेज रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, ठीक है। तो पहले कॉलेज में जाके बात कीजिएगा कि प्लीज़ कॉलेज जाके वहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर दे, फिर कॉलेज रजिस्ट्रेशन करने के बाद फिर आप लोग स्टूडेंट को भी रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे, ठीक है। तो आप लोग जाके कॉलेज में बात कर सकते हैं। फिर आप लोगों को इलेवन से लेकर ट्वेंटी का बीच में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन प्रोसेस सारा डॉक्यूमेंट अपलोड इनका टाइम दिया हुआ है, ठीक है। तो इस बीच आप लोगों को सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, जो कि आगे हम डॉक्यूमेंट बताएंगे आप लोगों को। लेकिन कैसे टाइम बहुत ज़्यादा शॉर्ट पीरियड का टाइम दिया है, बिल्कुल आप लोग हड़बड़ाइएगा मत, आगे आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा टाइम एक्सटेंड भी होगा, ठीक है। जनवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक आप लोगों का टाइम जाता है। अपना एक्सपीरियंस से बता रहे ये टाइम ज़्यादा एक्सटेंड होगा तो बिल्कुल हड़बड़ाइएगा मत। अभी के लिए आप लोग लास्ट डेट आप लोग बीस तक मानिए और जो डॉक्यूमेंट आप लोगों को बताएंगे सब डॉक्यूमेंट को जल्दी जल्दी रेडी करके आप लोग सबमिट कर दीजिए। और फिर आप लोग बारह से लेकर उनतीस तारीख के बीच में आप लोग सारा कॉलेज का वेरिफिकेशन प्रोसेस चलता है, ठीक है। इस बीच आप लोग सारा डॉक्यूमेंट और कॉलेज को जाके सबमिट करना पड़ता है, इसे कॉलेज अप्रूवल कर दे। बहुत सारे कॉलेज में नोटरी सर्टिफिकेट भी अलग से मांगता है। अगर आप लोग नोटरी सर्टिफिकेट बनवाना है गाइस तो मेरे को फॉर्मेट मेरे को पता है, ठीक है। आगे हम इस बीच में डिस्कशन करेंगे, तो आप लोग मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, नीचे नंबर दिया हुआ आप लोगों को नोटरी सर्टिफिकेट बनवा देंगे, ठीक है। तो सारा चीज़ आप लोग बता दिए। अब चले गए आगे आप लोग बताते हैं क्या क्या आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
सो गाइस आप लोग इंपॉर्टेंट डेट्स बता दिए। अब चलिए गाइस आगे आप लोग बताते हैं क्या क्या आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड रहेगा। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड में सबसे पहला डॉक्यूमेंट है गाइस आप लोगों का फोटोग्राफ, ठीक है। फोटोग्राफ आप लोगों का जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा, साथ साथ आपको फॉर्मेट भी बताते चल रहे हैं, तो जेपीजी फॉर्मेट का आपको सबमिट करना है, ठीक है। सेकंड आपका डॉक्यूमेंट्स रहेगा रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट। I hope अगर आप लोग झारखंड के स्टूडेंट होंगे और कोई कॉलेज में एडमिशन नहीं होंगे तो रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट तो आपको जरूर से बनवाए ही होंगे। अगर नहीं बनवाएगा ही तो आप लोग जरूर से जाके जल्दी जल्दी अप्लाई कर दीजिए, जिससे आप लोग जल्दी से बन के आ जाए, ठीक है। और फॉर्मेट आप लोगों को शो कर रहा होगा, इस फॉर्मेट में आप लोगों को बनाना है। थर्ड डॉक्यूमेंट आप लोगों का कैटेगरी सर्टिफिकेट। कैटेगरी सर्टिफिकेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, और फॉर्मेट आप लोगों को शो कर ही रहा होगा। और गाइस जानकारी के लिए आप लोगों को बता दें कि जो e-Kalyan scholarship है वो सिर्फ बैकवर्ड स्टूडेंटों के लिए रहता है, मीन्स ओबीसी के स्टूडेंट, एससी के स्टूडेंट या फिर एसटी कैटेगरी के स्टूडेंटों के लिए ही रहता है। जनरल और ईडब्ल्यूएस स्टूडेंटों के लिए स्कॉलरशिप नहीं रहता है। तो गाइस बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से पूछते हैं कि जनरल और ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट कहाँ से स्कॉलरशिप भरे, तो आपके लिए भी एक स्कॉलरशिप है जो कि है LPUNEST scholarship test, तो जो कि एलपीयू कॉलेज प्रोवाइड करती है गाइस। इसमें आप लोगों को एग्जामिनेशन देना पड़ता है और गाइस अगर आप लोग अच्छे रैंक लेके आते हैं तो फिर आप लोगों को एलपीयू कॉलेज आप लोगों को स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है। अब इंडिया में किसी कॉलेज में अगर आप लोग एडमिशन लेते हो तो फिर आप लोगों को वन लाख रुपीज़ तक का स्कॉलरशिप अमाउंट प्रोवाइड की जाती है पर ईयर, ठीक है गाइज। और गाइज अगर आप लोग एलपीयू कॉलेज में अगर आप लोग एडमिशन लेते हैं तो फिर आप लोगों को six to seven lakh rupees तक का स्कॉलरशिप आप लोगों को मिलता है। उसके लिए गाइस सबसे पहले आप लोग रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोगों को एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आप लोगों का अच्छा रैंक आया तो फिर आप लोगों को स्कॉलरशिप मिलेगा। और उसके लिए गाइस आप लोगों का थाउजेंड रुपीज़ इसका registration फीस लगता है। लेकिन गाइस मेरे लिंक से अगर आप लोग फॉर्म फिलअप करते हो तो फिर आप लोगों को 50% Discount हो जाएगा, या फिर मेरा कूपन कोड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोग स्क्रीन पर विजुअल होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, तो जल्दी से आप लोग जाके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और इसमें कोई कैटेगरी बैरियर नहीं रहता, सभी कैटेगरी के स्टूडेंट इसको भर सकते हैं, तो आप लोग भी भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोगों को, ठीक है। और ये तो गाइस आप लोग कैटेगरी के लिए बता दिए। नेक्स्ट आप लोगों को डॉक्यूमेंट गाइस आप लोग इनकम सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है, क्योंकि बैकवर्ड स्टूडेंट को मिलता है तो इनकम उनका मांगना जरूरी रहता है लोगों को, तो इनकम सर्टिफिकेट लोग मांगते हैं। तो गाइस ट्राई कीजिएगा कि दो लाख तीन लाख रुपये तक का अंदर का इनकम बनवाइएगा, ठीक है। वहाँ पे लिखा रहता है कितना का इनकम बना हुआ है, तो जहीं भी आप लोग अप्लाई कर रहे हैं इनकम, तो इनकम आप लोगों को दो लाख से तीन लाख का अंदर अंदर आप लोगों को इनकम सर्टिफिकेट बनवाना है, ठीक है। और ये आप लोगों के लिए मैंडेटरी है। नेक्स्ट आप लोगों को डॉक्यूमेंट रहता है गाइस आप लोगों का बोनाफाइड सर्टिफिकेट। बोनाफाइड आप लोग कॉलेज की तरफ से मिलता है, कॉलेज आप लोगों को बना के देगा, ठीक है। उसमें लिखा रहता है कि कितना कितना फीस है पूरा पर ईयर का, सारा उसमें डिस्क्राइब किया रहता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट से पूछते हैं कि भैया कितना का मेरे को स्कॉलरशिप मिलेगा, तो जो डिपेंड करता है आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट पे, जितना अमाउंट का बोनाफाइड सर्टिफिकेट रहता है उसके से प्लस माइनस कुछ कुछ आप लोगों को थोड़ा सा बढ़ा के आप लोगों को मिलता है। अगर मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल अगर बीस हज़ार का बोनाफाइड है तो फिर बीस से पच्चीस हज़ार का आप लोगों को स्कॉलरशिप मिल सकता है। अगर मान लीजिए फिफ्टी थाउजेंड का इसको बोनाफाइड सर्टिफिकेट है तो फिर आप लोगों को fifty to fifty five thousand का स्कॉलरशिप अमाउंट मिल सकता है गाइस। तो ये गाइस आप लोगों को बोनाफाइड सर्टिफिकेट बता दिए। नेक्स्ट आप लोगों का है प्रीवियस ईयर मार्कशीट। अब प्रीवियस ईयर मार्कशीट मान लीजिए अगर आप लोग फर्स्ट ईयर में अगर आप लोग हैं और पहला बार आप लोग e-Kalyan अप्लाई करें तो फिर आप लोगों को ट्वेल्थ का मार्कशीट आप लोगों को सबमिट करना पड़ेगा। अगर आप लोग फर्स्ट सेकंड ईयर में भरे तो फिर आप लोगों को फर्स्ट ईयर का मार्कशीट सबमिट करना पड़ेगा, मतलब एक क्लास पीछे, मतलब प्रीवियस ईयर मार्कशीट आप लोगों को सबमिट करना है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग गाइस आप लोगों का आधार कार्ड।
आधार कार्ड आपका बना हुआ जरूर रहना चाहिए और लिंकिंग प्रोसेस भी सारा चीज़ होना चाहिए। चलिए आगे हम लोग बताते हैं क्या आप लोगों को लिंकिंग रहना चाहिए जिससे आप लोगों को प्रोसेस कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। तो सारा डॉक्यूमेंट आपको बता दिए क्या क्या डॉक्यूमेंट था गाइस। सबसे पहला डॉक्यूमेंट था फोटोग्राफ, सेकंड था आप लोगों का रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट, थर्ड था आप लोगों का कैटेगरी सर्टिफिकेट, फोर्थ था आप लोगों का इनकम सर्टिफिकेट, फिफ्थ था आप लोगों का बोनाफाइड सर्टिफिकेट, सिक्स था आप लोगों का कॉलेज का मार्कशीट, ठीक है, या फिर आप लोगों का प्रीवियस ईयर मार्कशीट, और लास्ट आप लोगों का आधार कार्ड जो कि मैंडेटरी है ही, ठीक है। अब गाइस बताते हैं गाइस आप लोगों को क्या क्या पॉइंट्स रिमेंबर रखना है जिससे आप लोगों को कोई भी बाद में गलती ना करे, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा गाइस, तो सर वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है लेकिन गाइस आप लोग पूरा वीडियो को ध्यान से देखिएगा जिससे आगे आप लोग कोई भी गलती ना करे, ठीक है। तो गाइस सबसे पहला पॉइंट है गाइस, आप लोगों का जो आधार कार्ड है वो आप लोगों का बैंक अकाउंट से लिंक रहना चाहिए और बैंक अकाउंट आपका खुद का नाम से रहना चाहिए। ये चीज़ आप लोग जरूर से ध्यान दीजिएगा। बैंक अकाउंट जो भी अगर आप लोग ओपन करवाएंगे, अगर नहीं भी करा तो आप लोग ओपन करवा लीजिए खुद का नेम से, और आपका खुद का नेम से होना चाहिए और आपका आधार कार्ड से वो लिंक रहना चाहिए, ठीक है। ये हो गया सबसे पहला पॉइंट, ठीक है। सेकंड पॉइंट है गाइस, जो आप लोग आधार कार्ड में जो नंबर दिए हैं और जो अगर आप लोग जो एक बैंक में जो नंबर दे रहे हैं वो दोनों नंबर आप लोगों का सेम रहना चाहिए, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, बहुत से लोगों का गलती रहता है, नाम नंबर अलग रहता है बैंक का और आपका आधार कार्ड में अलग नंबर रहता है, ठीक है। तो उसकी वजह से बैंक में आपका क्रेडिट होने से दिक्कत हो जाता है, स्कॉलरशिप अमाउंट देरी से आता है। तो ये चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बैंक में जो नंबर दिया हुआ है और आधार कार्ड में जो नंबर दिया हुआ है दोनों आपका सेम नंबर होना चाहिए और दोनों आप लोगों का लिंक रहना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोग कोई बैंक अकाउंट खुलवाने जा रहे हैं तो उनको बोलिएगा कि मेरे को e-Kalyan का स्कॉलरशिप लेना है तो सारा मेरा लिंकिंग प्रोसेस कर दीजिए, जितना भी आधार कार्ड है सारा से लिंक कर दीजिए, सारा नंबर मेरे को लिंक कर दीजिए, जिससे आगे कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। वो आप लोग लिंकिंग प्रोसेस करवा लीजिएगा। आप लिंकिंग अगर करवा लेते हो तो फिर आप लोग चेक कैसे करेंगे कि लिंकिंग मेरा सही सही से हो गया है कि नहीं हो गया, उसके लिए आप लोग कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलते हैं और बताते हैं कैसे आप लोग को चेक करना है, ठीक है। तो चलिए आप लोग बताते हैं। सो गाइस, अगर आप लोग लिंकिंग प्रोसेस चेक करना तो फिर आप लोगों को e-Kalyan का पोर्टल पे आइएगा, ठीक है। और e-Kalyan का पोर्टल पे आके आप लोग स्लाइड कीजिएगा, उसका लिंक भी हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। स्लाइड करके आएगा, देखिए यहाँ पे आप लोग लिखा हुआ है check status of Aadhaar card link bank account number, ठीक है। आप लोग जूम करके बता दें, इस पर आप लोग क्लिक कीजिएगा, ठीक है। क्लिक करने के बाद आप लोग का आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। और वो जैसे ही ओपन होता है गाइस, यहाँ पे देखिए आप लोगों को लॉगिन करने का ऑप्शन आएगा, तो लॉगिन कीजिएगा, ठीक है। और लॉगिन आप लोगों को अपना आधार नंबर से इन करना है। अगर मान लीजिए यहाँ पे एंटर आधार नंबर, आप यहाँ पे आप लोगों को आधार नंबर अपना एंटर करना है और जो कैप्चा है गाइस यहाँ पे आप लोग एंटर कीजिएगा। जैसे ही यहाँ पे एंटर कीजिएगा आपको ओटीपी जाएगा, जो भी आप लोग का बैंक जो जो नंबर आप लोगों का लिंक होगा आधार कार्ड से, ठीक है। और नंबर को जैसे वहाँ पे डालिएगा तो यहाँ पे जैसे ही डालिएगा तो वहाँ पे आप लोगों को शो कर जाएगा, ओपन हो जाएगा, लॉगिन हो जाएगा, वहाँ पर शो कर जाएगा कि आप लोगों का बैंक अकाउंट जो है आपका एक्टिव है कि नहीं है। अगर एक्टिव नहीं दिखा रहा तो जल्दी जल्दी जाके अपने एक्टिव करवा लीजिए, अगर एक्टिव है तो फिर अच्छी बात है, ठीक है। सो गाइस, ये तो ये आप लोग बता दिए क्या क्या आप लोग पॉइंट को ध्यान में रखना है। अब चलिए गाइस आगे आप लोग बताते हैं कैसे आगे आप लोग प्रोसेस करना है, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले तो आप लोग सर जो डॉक्यूमेंट बताया सब डॉक्यूमेंट आप लोग सबमिट कीजिएगा, सर डिटेल्स आप लोग भरिएगा e-Kalyan का पोर्टल पे, और सबमिट करने के बाद आप लोगों को लास्ट में आप लोगों को e-Kalyan का एप्लीकेशन स्लिप निकल के आता है, ठीक है। आप लोग स्क्रीन पर शो कर रहा होगा, इस प्रकार से आप लोगों का एप्लीकेशन स्लिप आता है। और एप्लीकेशन स्लिप के साथ साथ आप लोग जो डॉक्यूमेंट सबमिट किए हैं उसका भी आप लोग प्रिंट आउट करवा के आप लोग कॉलेज में सबमिट करना पड़ता है कॉलेज वेरिफिकेशन के लिए।
कॉलेज वेरीफाई करता है, फिर अप्रूव करता है, उसके बाद ही आगे प्रोसेस होता है। डी ऑफिसर से ए ऑफिसर सारा अप्रूवल होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग कॉलेज अप्रूवल जरूरी है, तो कॉलेज अप्रूवल के लिए आप लोग कॉलेज वेरिफिकेशन के लिए सारा डॉक्यूमेंट आपको कॉलेज में सबमिट करना पड़ेगा। और उसके लिए गाइस कॉलेज अपना नोटिस निकालता है, तो आप लोग कॉलेज का वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं रेगुलरली, वहाँ पर जैसे नोटिस निकलेगा उसको फिर आपको उसको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो सारा चीज़ डॉक्यूमेंट तो आप लोगों को बता दिए, अब सारा डॉक्यूमेंट आप लोग सबमिट करना है, उसका वेरिफिकेशन आपका हो जाएगा, फिर आपका सारा प्रोसेस खत्म हो गया। अब आगे फिर आपका e-Kalyan का प्रोसेस चलेगा, डी ऑफिसर से अप्रूव होगा, ए ऑफिसर से अप्रूव होगा, ए अगर फाइनल अप्रूवल हो गया तो फिर जब भी आप लोगों को क्रेडिट होना रहेगा तो फिर आपका बैंक में आपका अमाउंट क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आप लोग प्रोसेस बता दिए गए। सबसे पहले आप लोग डेट बताए, फिर डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड बताएं, क्या क्या पॉइंट ध्यान में रखना, वो सब सारा चीज़ बताएं, फिर लास्ट में कैसे प्रोसेस करना, सारा चीज़ आप लोग बता दिए। और आपको कुछ भी डाउट होता है तो मेरा telegram group में जुड़ सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम में मेरे को जुड़ सकते हैं, वहाँ से भी आपका सारा चीज़ का डाउट हम क्लियर कर देंगे, या फिर मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं, आपको वहाँ से भी आपका सारा डाउट हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। आपको कुछ भी डाउट नहीं रहना चाहिए, ठीक है, सारा चीज़ आपका डाउट हम क्लियर कर देंगे, ठीक है। बाकी गाइस ऐसी वीडियो के लिए प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कीजिएगा आगे इस इंपॉर्टेंट वीडियो के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, tata bye.